कोरोना काल के बाद इस वर्ष पूरे मनसोर शेहर में गणिस उसो बड़ी धूमधाम से बनाया जा रहा है जगा जगा चुराई गली में महले में आकरशित गणिस स्थापना की गई है और विशेश सास सजा के साथ गणपती बाबा को भोक लगाया जा रहे है इस वर्ष लोगों में खासा उस्सा दिखाई दे रहा है गणपती स्थापना समीतिया दुआरा रोजाना कई कारिक्रम किये जा रहे है और भगवान की प्रशादी की रूप में अलग-अलग तरह से मिठाया बाती जा रहे है मनसोर के स्टेशन रोड स्थीत गणपती बाबा को देखने के लिए और दर्शन करने के लिए सेकडों की संक्या में महिला और पुरुष बच्चे पहुच रहे है जहां पल लंबी कतार देखने को मिली गणपती समिती सदस जैदिप ने बताया कि लगातार हमारे दुआरा ग्यारा वर्षों से गणपती स्थापना की जा रही है दो वर्ष बीज में कोविट के कारण छुट गए थे हर वर्ष की तरह इस वर्ष भी गणपती बाबा के तीन रूपों में दर्शन कर सकते हैं तीनों रूप में एक वर्फ की गुफा बनाए गई है जिसमें होकर दर्शनाती जाते हैं और दर्शन करते हैं दूसरे रूप में गणेजी शिवजी की भक्ती कर रहे हैं उलाल पाक के राजा की रूप में दर्शन दे रहे हैं और तिसरे रूप में गणपती बाबा धर्दी के रूप में बेठे हैं और धर्दी पूरी गूम रही है जो कि यहां पर आकरेशन का केन बना हुआ है दर्शनाथी ने बताया कि लंबी कतार में खड़े होकर अपनी बारे का इंतजार करते हैं क्योंकि यहां बहुती आकरश्यक गणपती बाबा की प्रतीमा हर वर्ष स्थापित की जाती है और परिवार बच्चों के साथ आने में बहुत अच्छा लगता है यहां की जाकिया देखने के लिए बच्चों को बहुत खुशी मिलती है इसलिए हम लोग लंबी कतार में खड़े होकर भगवान के दर्शन करने आएं में अच्छा रहता है बच्चों यहां साल आते हैं हम यहां पर दर्शन को बच्ची एक्साइट होते हैं ने इतुक्त तो तो तेरा वर्ष हो चुके पर दो साल वीच के कोईट के बर्ष नहीं कर पायते तो उसके से हम लोगों को 11 वर्ष ही वाला हर बार की तरह इस बार भी तीन अलग अलग रूपों के दर्शन है जैसे हमारी बर्प की गुफा तो फेमस है उस पेसे तो जाना ही है उसमें ने मनसोर से पीडी बिरागी की रिपोर्ट